नए साल के साथ पूरा देश वैक्सीन के रूप में एक नई शुरुआत की आस लगाए बैठा है। कोरोना की वैक्सीन जल्द मिल जाने की खबर आने के बाद उसे लोगों तक कैसे पहुंचाया जाना है, सरकार इसकी तैयारियों में जुटी हुई थी। आपको जानकारी के लिए बता दें कि विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने फाइजर और बायोएनटेक की वैक्सीन को इमरजेंसी इस्तेमाल की इजाजत दे दी है। आज से पूरे देश में वैक्सीन देने का डेमो शुरू किया जाने वाला है। असल में वैक्सीन नहीं लगाई जाएगी। वैक्सीन लगानी कैसे है ये उसका ड्राई रन किया जाने वाला है। थोड़ा कंफ्यूज हो गए, चलिए आपको पहले ये समझा देते हैं कि ड्राई रन क्या होता है। ड्राई रन एक तरीका है ये चेक करने का कि सरकार ने वैक्सीन वितरण का जो प्लान बनाया है वो कितना सक्षम है। ड्राई वैक्सीन एक आपदा विभाग में मॉक ड्रिल जैसी होगी। आसान शब्दों में कहा जाए तो ये वैक्सीन लोगों तक ठीक तरीके से कैसे पहुंचानी है, ये उसी की प्रैक्टिस है। अब आपको बता देते हैं कि वैक्सीन के ड्राई रन को लेकर क्या तैयारियां की गई हैं। बिहार में इस ड्राई रन के लिए तीन जिलों को चुना गया है। पटना, जमुई और पश्चिमी चंपारण के बेतिया में वैक्सीन का ड्राई रन होगा। ड्राई रन के लिए इन तीन जिलों में तीन-तीन केंद्रों को चुना गया है। पटना में मॉक ड्रिल के लिए शास्त्री नगर में शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, फुलवारी शरीफ में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र और दानापुर में सब डिविजनल अस्पताल को चुना गया है। वहीं जमुई में तीन स्कूलों में ये परीक्षण अभियान पूरा किया जाएगा। पश्चिम चंपारण जिले में तीन पीएचसी चनपटिया, मझौलिया व अरबन में ड्राई रन होगा। स्टेट हेल्थ सोसाइटी के कार्यकारी निदेशक मनोज कुमार ने इस ड्राई रन की जिम्मेदारी संभाली है। उनसे ये जानकारी मिली है कि इस मॉक ड्रिल में वैक्सीनेशन के लिए इस्तेमाल की जा रही टेक्नोलॉजी की परीक्षा होने वाली है। केंद्र सरकार की गाइडलाइन के मुताबिक वैक्सीनेशन कोविन पोर्टल्स के माध्यम से होगी, जहां टीका लगाने वाले से लेकर लगवाने वाले तक की जानकारी मौजूद होगी। मनोज कुमार के मुताबिक जिन्हें टीका लगाया जाएगा उनके मोबाइल पर मैसेज भेज दिया जाएगा, जिसके माध्यम से उन्हें टीका दूसरी बार कब लगाया जाना है उसकी जानकारी भी लोगों को मिल जाएगी। हर केंद्र के लिए 25 हेल्थ केयर वर्कर्स को चुना गया है। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों से मिली जानकारी के मुताबिक डेमो सेंटरों में तीन कमरे टीकाकरण के लिए होंगे। पहला कमरा वेटिंग के लिए होगा, इसमें हेल्थ वर्कर्स की पूरी जानकारी का डेमो मिलान होगा। दूसरे कमरे में टीकाकरण की व्यवस्था होगी। तीसरे कमरे में विशेषज्ञों की निगरानी में टीका लगवाने वाले को 30 मिनट तक रखा जाएगा, ताकि किसी भी तरह की परेशानी होने पर उचित इलाज उपलब्ध कराया जा सके। आपको बता दें कि अब तक पैंतीस हजार हेल्थ केयर वर्कर्स ने टीकाकरण के लिए अप्लाई किया है। आपको फिर एक बार याद दिला दें कि ड्राई रन के दौरान वैक्सीन का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। ड्राई रन का मकसद है ये देखना कि सरकार ने वैक्सीन वितरण की जो योजना बनाई है वो कितनी सफल होगी। जहां देश में नए स्ट्रेन के कोरोना के मामले भी सामने आने लगे हैं, ऐसे में वैक्सीन जल्द से जल्द देश के लोगों तक पहुंचना बहुत आवश्यक है।
आपको बता दें कि देश में पहले चार राज्यों में पंजाब, आसाम, गुजरात और आंध्र प्रदेश में ये ड्राई रन किया जा चुका है, जिसके नतीजे अच्छे रहे हैं। अब देखना यह है कि बाकी राज्यों में ड्राई रन कितने सफल तरीके से होता है। इस खबर में इतना ही। अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो जनता जंक्शन के पेज को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप हमें Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारी टीम से Instagram और Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त जो जानकारी दिखाई दे रही है, आप उसकी मदद से डोनेशन के रूप में हम तक अपना सहयोग पहुंचा सकते हैं।